हेलो फ्रेंड्स, अगर आप नॉनवेज खाने के शौकीन हैं तो आज मैं लाई हूँ बहुत ही टेस्टी crispy masala fish fry की रेसिपी, जो बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही कुरकुरी और टेस्टी होती है। ये देखिए, बाहर से कुरकुरी है और अंदर से कितनी ही जूसी और सॉफ्ट है। और इसे ना हरी धनिया की चटनी के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए इसके लिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे लहसुन की कलियाँ ली हैं दस से बारह, हरी मिर्ची ली हैं सात से आठ और अदरक लिया है दो से तीन इंच और धनिया पत्ता लिया है दो बड़े चम्मच, यानी कि एक कटोरी मैंने धनिया लिया है। और यहाँ पे देखिए रेहू, रेहू फिश मैंने लिया है हाफ के जी और इसको ना डेढ़ एक इंच इसकी जो कटाई है ना गोलाई फिश की, वो रखा है मैंने, इतना उसको मोटा रखा है। और यहाँ जो पेस्ट जो बनाए थे ना उसे हम इसमें डाल दे रहे हैं सारे को। और यहाँ पे फिश को मैंने अच्छे से साफ करके लिया है, बड़ी वाली फिश लिया है। इसका कटिंग इसी तरह से करेंगे। और यहाँ पे फिर इसमें मसाले में डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, फिर हल्दी पाउडर एक चम्मच और धनिया पाउडर एक चम्मच और काली मिर्च और जीरा पाउडर डालेंगे यहाँ पर डेढ़ से दो चम्मच। और फिर इसमें हम डालेंगे Kashmiri red chilli powder colour आने के लिए एक चम्मच। और फिर डालेंगे गरम मसाला पाउडर यहाँ पर एक चम्मच। और फिर इसे क्रिस्पी और कुरकुरा बनाने के लिए डालेंगे कॉर्नफ्लोर का पाउडर एक से तीन चम्मच डालेंगे यहाँ पर। आप चावल का आटा भी ले सकती हैं। और यहाँ नींबू का रस मैंने दो टीस्पून लिया है, दो चम्मच लिया है मैंने। और फिर यहाँ पर सरसों का तेल यूज कर रही हूँ, उसे हम डालेंगे दो चम्मच और स्वाद अनुसार नमक। फ्रेंड्स, ये याद रखेंगे कि जो हम फ्राई करते हैं ना फिश या नॉन वेज कोई भी चीज़, तो उसमें थोड़ा सा नमक ज़्यादा लगता है, तो आप उसमें मिर्ची और नमक थोड़ा सा ज़्यादा डालें तो उसको अच्छा लगता है फ्राई करके खाने में। अगर आप पसंद आपको कम है मिर्ची और नमक तो आप थोड़ा कम डालिए, लेकिन वैसे इसमें थोड़ा सा हल्का सा मिर्ची तीखा होना चाहिए और नमक हल्का सा ज़्यादा होना चाहिए, तो बहुत ही टेस्टी लगती है। और ये देखिए हाथों से ना इसे हम अच्छी तरह से मसल मसल के सभी फिश के जो पीसेस हैं ना उसमें हम लगा लेंगे मसालों को अच्छे से, सभी को अच्छे से हम कोट कर लेंगे।
इस तरह से लपेटते हुए सभी को हम रख लेंगे इस तरह से। हाथ से मसलने से ना अच्छे से वो मिल जाता है। तो इसीलिए जब भी कोई भी नॉनवेज चीज़ को आप मसाला उसमें यूज कीजिए तो उसको अच्छे से हाथों से मसल मसल के कीजिए। अब इसे ना मैं 10 से 15 मिनट इसको रख लूँगी फ्रीज में, ताकि मसाले उसके ऊपर अच्छे से कोट हो जाएं। ये देखिए मैंने उसे निकाल करके यहाँ पे देखिए मैंने फ्रीज में इसे 10 से 15 मिनट तक रख लिया है और यहाँ मसाले कितने अच्छे से इसके ऊपर कोट हो गए हैं। तब इसे हम फ्राई करेंगे। यहाँ पे फ्राई करने के लिए मैंने कढ़ाई को गरम कर लिया है और तेल को भी। तेल यहाँ पे मैंने लिया है एक से डेढ़ कप और उसे अच्छे से तेल और कढ़ाई को हम अच्छे से गरम कर लेंगे। अगर अच्छे से गरम नहीं करेंगे ना तो मछली हमारी उसमें चिपक जाएगी कढ़ाई में और टूट भी सकती है। तो आप तेल और कढ़ाई को अच्छे से गरम कर लीजिए। और गैस का फ्लेम यहाँ पर मीडियम टू लो रखेंगे। इसे पहले डाल करके इसमें ना एक से दो मिनट तक फिश को ऐसे ही छोड़ देंगे, उसको तुरंत हिलाएंगे नहीं। और उस समय गैस का फ्लेम एकदम मीडियम रखेंगे। फिर उसके बाद थोड़ा सा उसे लो करेंगे। ऐसे उलटते पुलटते हुए ना हम इसे पाँच से छः मिनट तक फ्राई करेंगे, डीप फ्राई, तो वो अच्छे से पक जाएगी। यहाँ देख रहे हैं ना कितने अच्छे से फिश एकदम तैर रही है तेल में, मतलब कढ़ाई और तेल हमारा अच्छे से गर्म है। तो इस तरह ही आप अच्छे से गर्म करके तेल और कढ़ाई को डालिए और इसे हम उलटते पुलटते हुए फ्राई करेंगे पाँच से छः मिनट तक। देखिए इस तरह से तेल को सेपरेट करते हुए हम निकाल लेंगे। देखिए यहाँ पे कितनी क्रिस्पी और टेस्टी फिश दिख रही है। इसी तरह हम सेकेंड बैच भी डाल देंगे फिश की। तेल को गरम गरम ही रखेंगे मीडियम फ्लेम पर और तभी को तभी उसमें डालेंगे फिश को अच्छे से। देखिए कुछ मसाले बच गए हैं तो मैं फिश के ऊपर रख दे रही हूँ, वो भी अच्छे से उसमें फ्राई हो जाएंगे। इसे ना ऐसे ही हम एक से दो मिनट तक रख देंगे मीडियम फ्लेम पर, फिर जा कर के इसे हम पलटेंगे, नहीं तो वो टूट जाएगी फिश हमारी। फ्रेंड्स ये रेसिपी ना बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कुरकुरी बनती है, बाहर से और अंदर से काफ़ी जूसी और सॉफ्ट रहती है। आप इस रेसिपी को चावल दाल के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए और गर्मा गर्म आप चटनी के साथ इसे सर्व कीजिए, बहुत ही यमी टेस्टी लगती है। तो इस तरह से हम सभी फिश को हम फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स मेरी ये रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।